सोचिए कितनी पावन होगी वो मिट्टी जहां पर जन्म लिया इस महावालों में यह है भीम जन्म भूमि यह वही जगह है जहां पर विश्म के सबसे बड़े ग्यानी डॉक्टर भीम लाव अमेटकर का जन्म भूमि था और यह इसी इस्थान पर बनाया गया है यह भग्यस्मारत लेकिन कैसा हो अगर बाबा सहब की पैदाईस से पावन हुई इस धर्ती पर अगर हमारी भी संतान को पैदा होने का मौका मिले आपको भी लगता है ना काश हमारा भी यहाँ घर होता आप अपना ये सपना पूरा कर सकते हैं कैसे चलिए हम आपको बताते हैं यहां से बस कुछ ही दूरी पर वो इस्थान है जहां पर आप अपना घर बसा सकते हैं और ये वो जगे है जहां पर आप अपना सपना पूरा कर सकते हैं ये वो जगे है जहां पर आप अपना घर बसा सकते हैं क्योंकि यहां पर अब कुछ ही प्लॉट्स खाली बाकी है बहुत ही सीमित हैं प्लॉट्स अगर आप चाहते हैं खरीदना तो तुरंत आ जाएं क्योंकि मुश्किल से 20-25 प्लॉट्स अब यहां पर खाली हैं और उसके लिए भी बहुत सारे लोग लगे हुए हैं कि वो खरीदना चाहते हैं और आपको बताते हैं कि प्लॉट्स जो हैं वो बहुत ही कम रेट्स में हैं बहुत ही सस्ते दामों में और 1000-1500 या दिकी 600-1500 स्क्वेर फूट्स यहां पर पाउजूद हैं आपके बजट में सबसे बड़ी बात है कि आपके बजट में यह प्लॉट्स हैं और इन प्लॉट्स को आप अभी खरीज सकते हैं तुरंत आकर आप देख सकते हैं बहुत ही नजदीक हैं जन्मोभवी से मात्र धाई से तीन किलोमेटर के अंतर पर यह जगे है जिसे ओसिस पार्क के नाम से जाना जाता है और यहां से जो इंडस्ट्रियल एरिया है पीथम पुरा यह भी निश्यत रूप से करीब धाई किलोमेटर आके आसपास है एबी रोड याने कि आगरा बॉंबे रोड से बहुत ही नजदीक यह स्थान है यह कॉलोनी है और आप देखी रहे हैं कि किस तरह से इसको बहुत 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 तरीके से डिवलप किया जा रहा है देखें यह कॉलोनी में पार्क भी है यहां पर पानी की बहुत अच्छी व्यवस्था पहले इस से जादा है या करीब कर भी ये समझें कि इसके बराबर वो दाम है जहां पर ये सारी सुविधाएं उपलब्द नहीं है चिल्डेन पार्क्स भी हैं यहां पर सारी सुविधाएं यहां पर पहले से कर दी गई है यानि कि आप आए सीधे यहाँ पर अपना मकान बनाए और रहना शुरू कर दे और अगर आप चाहते हैं कि बाबा सहब जहाँ पर पैदा हुए वहाँ पर आपकी आने वाली पीड़ी पैदा हो तो निश्ची दुरूप से यह प्लॉट्स यह जगह यह आपके लिए बहुत ही बर्दान साबित होगी बहुत ही बहतर और अच्छा सावदा साबित होगी इस जगह का नाम है ओसी स्पार्क जन्व ममी का इस मारक यहाँ से आपको बिलकुल नज़र आ सकता है बहुत ही हलका हलका यहां से नज़र आता है क्योंकि यह तीन किलोमेटर पर यहां से मौजूद है और यह देखिए विलकुल नज़री की यह ओसी स्पार्क है इसके आसपास भी और भी कोलोनिया बन रही है लेकिन अभी उनकी परमिशनस और वो सारी विदायं वेवस्ताय है वो नहीं हुई है अभी वो प्राइमरी स्टेज पर है फिर भी इस जगे पर जो जगे की कीमत है जो जमीन की कीमत है वो बहुत ज़ादा है लेकिन बहुत ही कम आपके बजट में ओसी स्पार्क आप तो दे रहा है वो प्लॉट जो आप आपका ड्रीम प्लॉट हो सकता है जो आप चाहते हैं कि बावा सहाब की जगे पर जहां पर वो पैदा हुए थे वहां पर आपकी आने वाली पीड़ी भी पैदा हो यह वो जगे है जहां आपका सपना पूरा हो सकता है आप चाहें तो यहाँ जमीन लेकर आप उन लोगों के लिए भी रुपने का इस्थान बना सकते हैं जो लोग 14 अप्रेल को भारी संख्या में यहाँ पर आते हैं ओसिस पार्क में आप आईए और देखे यहाँ पर विजिट कीजिए और निश्ची दुरुप से हम जो बात आपको बता रहे हैं जो भी आपको यहाँ पर हमने बताया है वो सत प्रतिशत सही है आप पाएंगे और अधिक जानकारी के लिए कृप्या इन नमबर उपर संपर्ग करें